दुर्गा पूजा इसी हफ्ते शुरू होने वाली है ऐसे में मा दुर्गा की पर्जमाये बनाने वाले कलाकार दिल्ली के सियार पार के लाके में एक दिन जाद जुटे हुए हैं यहां के कलाकारों ने बताया कि वो बनाने के लिए विशय angef当़ पर्योग करते हैं इसको पर्लाद करने के लिए भी नेचुरल कलर का इस्तेमाल किया जाता है इसमें कोई केमिकल नहीं मिलाया जाता है यह ऐसा इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि इन पतिमाओं को जब नदी में या पानी में विसरजित किया जाए तो उससे ना पानी दूशित हो और ना ही धर्ती दूशित हो इसलिए इन पतिमाओं को इको फ्रेंडी कलर और मिट्ची से बनाया जा रहा है हम लोग जो पेंटिंग जो चीज मिला थे इमली का जो बीच है उसका बीच पाउडर आते जला के घोल बना ले थे उसकी पर कालर में डाल के मूर्ति में लागा थे यह एकड़ मुर्ति में एक एक कलार इउस करते है और भी एक एक मूर्ति बनाने के किम से कम दवजबार दिन लागता है फोरा बहुत करके सी क्या कपड़े वगरा कहां से लाते हैं यहां से रेडिमेट कपड़ा आते हैं आपका अच्छे जो बुड़ा है वो बुड़ा का ओपर अपर अपर पेंटिंग हो रहा है वो अपना हाथ से मनाते हैं कोई भी पेंटिंग कर रहा है कोई भी धाचा बनाते हैं कोई भी पुड़ा भी बनते हैं इसलिए एके कलाका एके काम कर रहा है हम लोग यहां आया है तीन महेना और हम बना शिका है 14-15 साल चे साल हुआ हम जो आठेना आया आठ करता हूँ तो सारा मुर्ति बनाता हूँ दूर्गा मुर्ति गनेश मुर्ति विश्यगर्मा मुर्ति विश्यगर्मा मुर्ति चला गाए गनेश मुर्ति चला गाए अभी दूर्गा का काम चल रहा है तो काम चलने के बाद, बाद में काम फिनिस हो जाएने के बाद, हम कोलगाता चला जाएंगे इस आर्ट को क्या कहते हैं? यह आर्ट को कहते हैं अबरुपेंट ओरुपेंट? अबरुपेंट तो यह आपने मित्टी की मूर्थी पे ही बना है यह कपड़ा है? इस एक मूर्थी के कपड़े को पूरा बनाने में कितना टाइम लगा होगा अपको एक दिन लग जाएगा एक मूर्थी का एक दिन लग जाएगा